तो लास्ट मैंने कंपेयर किया था Snapdragon 720G का, आज मैं कंपेरिजन करूंगा Snapdragon 732G का। ये दोनों प्रोसेसर काफ़ी मेरे फेवरेट प्रोसेसर हैं, 720G and 732G। Snapdragon 4Gen2 versus Snapdragon 732G का आज कंपैरिजन है। मैं ये बताने आया हूँ कि अगर आप 732G ले रहे हैं तो आपको कितनी परफॉर्मेंस मिलेगी, और अगर आप 732G से अपग्रेड करना चाह रहे हैं 4Gen2 की तरफ तो आपको कैसी परफॉर्मेंस मिलेगी, ये मैं बताने वाला हूँ। हाय फ्रेंड्स, मेरा नाम है गौरव, आप देख रहे हैं tech room. अनाउंस डेट पे बात की जाए, announce date and class model number ये आपकी स्क्रीन के सामने देख लीजिए। बाकी टीडीपी की बात करें तो ये इंपॉर्टेंट पार्ट रहता है। 4Gen2 में आपको मिलेगा 4 watt base TDP and 732G में 5 वॉट है। तो 5 वॉट होने का मतलब आपको परफॉर्मेंस थोड़ी बेटर मिलने वाली है 4 वॉट के कंपेरिजन में। एंड हीटिंग एंड थ्रॉटलिंग ये सब तो होगा ही। नेक्स्ट अब बात करें यहाँ पे आर्किटेक्चर की, तो दोनों ही प्रोसेसर ऑक्टा कोर दिए गए हैं। 4Gen2 में मिलेगा 2 कोर 2.2 कॉर्टेक्स A78, बाकी 6 कोर 2 गीगाहर्ट्ज़ पे क्लॉक है, कॉर्टेक्स A55 पे है। एंड यहाँ पे जो 732GS में मिलेगा 2 core 2.3 Cortex A76, 6 core 1.8 Cortex A55। तो यहाँ पे आपको जो परफॉर्मेंस देखने को मिलेगी कॉर्टेक्स A55 तो दोनों में दिए गए हैं, 6 कोर ही है। फ्रीक्वेंसी थोड़ी सी कम है 732G के पास 1.8 पे है। बाकी ये परफॉर्मेंस स्कोर की बात की जाए तो यहाँ पे आपको सेवन, मतलब 732G में कॉर्टेक्स A76 मिलता है, जबकि 4Gen2 में मिलेगा कॉर्टेक्स A78 जो कि कॉर्टेक्स A76 से बेटर है। फ्रीक्वेंसी का भी उतना डिफरेंस नहीं है, 0.1 मेगाहर्ट्ज़ का है, तो ज़्यादा वो डिफरेंस नहीं करेगा। तो अभी आपको जो परफॉर्मेंस बेटर मिलेगी वो 4Gen2 में है। लास्ट में आपको कंक्लूजन बेंचमार्क बताऊंगा तो आपको आइडिया लगेगा कितना गैप हो रहा है दोनों के बीच में। फ्रीक्वेंसी की बात करें तो यहाँ पे जो 4Gen2 है 2200 मेगाहर्ट्ज़ के साथ आएगा, 732G 2300 मेगाहर्ट्ज़ के साथ आएगा। फैब्रिकेशन को बताने से पहले बता रहा हूँ, जिसका जितना स्मॉल फैब्रिकेशन होता है उतना बेटर प्रोसेसर बन जाता है वो। तो यहाँ पे 4Gen2 4 nanometer Samsung based technology के साथ है and 732G 8 nanometer Samsung based technology के साथ है। दोनों ही सैमसंग है तो यहाँ से कोई डिफरेंस नहीं होगा। अगर एक TSMC होता तो थोड़ा बहुत परफॉर्मेंस बढ़ती, बट दोनों ही सैमसंग है तो परफॉर्मेंस यहाँ से सेम रहेगी। And 4 watt and eight watt based है तो 4 वॉट ज़्यादा बेटर है 8 वॉट के कंपेरिजन में। अब बात करते हैं यहाँ पे ग्राफिक्स सपोर्ट की। ग्राफिक्स सपोर्ट में देखिए Snapdragon 4Gen2 में एक ही कमी है, ये ग्राफिक्स पार्ट। इसमें आपको Adreno 619 अगर दिया गया होता तो ये 4Gen2 7, 695 ये सबके काफ़ी आगे निकल जाता है, काफ़ी बेटर परफॉर्मेंस देता। तो यहाँ पे आपको मिलेगा Adreno 613, इसका आर्किटेक्चर Adreno 600 है। 732G में मिलता है Adreno 618, इसका आर्किटेक्चर Adreno 600 है। वहीं पे बात की जाए फ्रीक्वेंसी सपोर्ट की तो जो Snapdragon 4Gen2 है 955 मेगाहर्ट्ज़ पे क्लॉक रहता है एंड 732G 825 मेगाहर्ट्ज़ पे क्लॉक रहता है। तो बेटर आपको जो जीपी सपोर्ट मिलेगा वो 732G के साथ है। अगर आप इसे यूज़ कर रहे हैं तो अपग्रेड नहीं कर पाएंगे 4Gen2 पे गेमिंग के लिए। नेक्स्ट अब बात करते हैं यहाँ पे फ्लोटिंग पॉइंट सपोर्ट की, तो 4Gen2 का आता है 450 प्लस एंड 732G का भी एकदम क्लोज ही रहता है, 423 गीगा फ्लॉप्स, मतलब ज़्यादा उतना डिफरेंस नहीं आएगा फ्लोटिंग पॉइंट्स को लेकर।
मेमोरी डेप्थ सपोर्ट में दोनों प्रोसेसर सेम है, L P D D R four X support करेंगे। एंड यहाँ पे यूएफएस का थोड़ा डिफरेंस देखने को मिलेगा। 4Gen2 में यूएफएस 2.2 दिया गया है एंड 732G में यूएफएस 2.1 का मैक्सिमम सपोर्ट मिलता है। मैं 4Gen2 का डेटा जो बोला था फ़ोन डेटा बोल रहा था, बाकी मैक्सिमम सपोर्ट तो 4Gen2 में L P D D R five का सपोर्ट मिल जाता है एंड यूएफएस 3.1 का मिलता है। तो अगर इतना दिया है तो काफ़ी बेटर परफॉर्मेंस आने वाली है। गेमिंग सपोर्ट की बात किया तो यहाँ पे गेमिंग सपोर्ट में 4Gen2 का जो डेटा है वो Redmi 12 5G से मैंने लिया है। बाकी स्नैपड्रैगन का डेटा मैंने Motorola G40 Fusion से लिया है। ये Motorola G40 Fusion मैंने यूज़ किया, काफ़ी बेटर परफॉर्मेंस देता है। एंड यहाँ पे बात किया जो पबजी मोबाइल है तो 4040 सपोर्ट मिलेगा, ग्राफिक सपोर्ट में HDI सपोर्ट आएगा। कॉल ऑफ ड्यूटी में डिफरेंस देखने को मिलेगा, 3040 होगा एंड 4Gen2 जो है वो मीडियम हाई सपोर्ट करता है, जबकि 732G वेरी हाई के साथ वेरी हाई सपोर्ट करता है। In future update I think 4Gen2 में थोड़ा बेटर परफॉर्मेंस आ सकता है, ये भी वेरी हाई के साथ वेरी हाई सपोर्ट कर सकता है, बट उतना स्टेबल रहेगा नहीं। अगर आपको लास्ट याद हो स्नैपड्रैगन 665 तो उसमें सपोर्ट आता है, इसमें एडनो 610 दिया गया है। नेक्स्ट अब बात करें यहाँ पे वीडियो कैप्चर की। वीडियो कैप्चर के मामले में Snapdragon 732G काफ़ी बेटर है, 4K 30 पे सपोर्ट करेगा, जबकि 4Gen2 में 1K 60 पे सपोर्ट आता है। प्लेबैक में भी Snapdragon 732G मच बेटर है, 4K 60 FPS का ऑप्शन दिया गया है, जबकि 4Gen2 में 1K 60 FPS। Display के भी मामले में यहाँ पे 732G काफ़ी बेटर है Snapdragon 4Gen2 के कंपेरिजन में। 732G में मिलेगा 3316 into 1440 pixels का डिस्प्ले, जबकि 4Gen2 में 2520 into 1080 पिक्सल्स का डिस्प्ले दिया गया है। एनपीयू की बात करें तो दोनों के पास अपने अपने एनपीयू मिल जाएंगे। I think Snapdragon 732G में स्नैपड्रैगन हेक्सागन 698 होगा एंड 4Gen2 में हेक्सागन 686 होगा। नेक्स्ट अब बात करें यहाँ पे कनेक्टिविटी की, तो जो 5G सपोर्ट है 4Gen2 का है दिया गया है, मतलब 5G सपोर्ट करता है। Snapdragon 732G 5G सपोर्ट नहीं करता है, इसी वजह से ये अब आउटडेटेड प्रोसेसर बन रहा है। यहाँ पे 4G सपोर्ट की बात करें Snapdragon 4 Gen 2 LTK 18 के साथ होगा, 732G LTK 15 के साथ होगा। बेटर परफॉर्मेंस कनेक्टिविटी वाली आपको 4Gen2 में मिलेगी। 5G का भी सपोर्ट मिल रहा है एंड 4G सपोर्ट में ये भी बेटर है। ब्लूटूथ की बात करें तो 5.2 एंड 5.1 की टेक्नोलॉजी मिलेगी, तो फ़ोन में आप जरूर देखिएगा, डिफरेंस होएगा जरूर। एंड वाईफाई की बात करें तो वाईफाई 5 एंड वाईफाई 6 का सपोर्ट मिलता है, तो वाईफाई के मामले में Snapdragon 732G बेटर है। तो बात करें यहाँ पे गीक बेंच स्कोर की, यहाँ से आपको आइडिया लगेगा कि कितना डिफरेंस हो रहा है प्रोसेसर के बीच में। आगे मैं अंतुतु थ्री डी मार्क कंक्लूजन में आपको बताऊंगा performance test, gaming score, battery life and बाकी। तो यहाँ पे सिंगल कोर के साथ स्टार्ट करते हैं। गीक बेंच 5 का स्कोर है ये। यहाँ पे 4Gen2 का स्कोर 705 आएगा एंड 732G का 565 आएगा। काफ़ी देखना डिफरेंस है। 732G भी एक अच्छा प्रोसेसर है परफॉर्मेंस के मामले में, बट 4Gen2 से पीछे रहने वाला है। एंड मल्टी कोर की बात करें तो यहाँ पे 4Gen2 2000 क्लोज करेगा एंड यहाँ पे जो 732G है वो 1800 तक क्लोज जाएगा। नेक्स्ट अब बात करिए यहाँ पे इसके अंतुतु बेंचमार्क स्कोर की। अंतुतु बेंचमार्क 10 का स्कोर है 4Gen2 का एंड इसका स्कोर 4,45,000 तक आ जाता है। एंड अंतुतु बेंचमार्क यहाँ पे 9 वर्जन का स्कोर है 732G का, इसका स्कोर 3,51,000 का आएगा। नेक्स्ट अब बात की जाए यहाँ पे 3 बेंचमार्क स्कोर की, 4Gen2 का स्कोर 700 तक जाता है, जबकि 732G का स्कोर 1100 प्लस रहेगा एंड इसलिए प्लस रहेगा क्योंकि इसमें एडनो 618 का सपोर्ट दिया गया है।
ये है इंपॉर्टेंट पार्ट आप सबके लिए। तो देखिए अगर सीपीयू परफॉर्मेंस वाला काम है तो 4Gen2 37 score देगा एंड 732G 36 score देगा। सीपीयू परफॉर्मेंस के मामले में 4Gen2 थोड़ा सा बेटर रहने वाला है। अगर इसमें LPDDR5 का सपोर्ट एंड UFS 3.1 दिया गया है तो आपको 4Gen2 काफ़ी बेटर परफॉर्मेंस देगा 732G के कंपेरिजन में। गेमिंग परफॉर्मेंस की बात करें तो यहाँ पे 4Gen2 22 score करेगा एंड 732G 28 score करेगा। तो गेमिंग के मामले में अगर आप अपग्रेड चाहते हैं कि 732G अगर मेरे पास है और अपग्रेड कर लूँ 4Gen2 मतलब MI12 या फिर पोको M6 की तरफ, M6 Pro की तरफ, तो नहीं कीजिएगा क्योंकि गेमिंग परफॉर्मेंस उसमें उतनी बेटर मिलेगी नहीं जितना आपको अभी करंटली 732G में मिल रही है। नेक्स्ट अब बात कीजिए यहाँ पे बैटरी लाइफ सपोर्ट की, तो 4Gen2 92 score करेगा एंड 732G 74 score करेगा। तो बैटरी लाइफ के मामले में 4Gen2 better रहने वाला है, 4 नैनोमीटर सैमसंग है इसके पास। एंड अब बात कीजिए यहाँ पे Tech Room स्कोर की, तो जो 4Gen2 है 41 स्कोर करता है एंड 732G 39 score करेगा। तो डिफरेंस तो है, ये 732G 38 score करेगा, 38.8 आई थिंक स्कोर करेगा। तो यहाँ पर आपको डिफरेंस तो देखने को मिलेगा, बट गेमिंग के मामले में 732G better है। तो अगर आप एक अपग्रेड सोच रहे हैं या फिर 732G बाई करने का सोच रहे हैं तो ले सकते हैं, अच्छा प्रोसेसर है, परफॉर्मेंस भी मिल जाएगी, गेमिंग भी मिल जाएगा एंड बैटरी लाइफ भी ओके ओके है। लेकिन अगर आप 4Gen2 ले रहे हैं तो परफॉर्मेंस काफ़ी बेटर मिलेगी एंड यहाँ पे आपको जो गेमिंग पार्ट है वो कम कर दिया गया है, बैटरी बढ़ा दी गई है, लेकिन इसमें आपको कैमरा सपोर्ट भी कम कर दिया गया है। तो कुछ प्रोज हैं कुछ कॉन्स हैं, तो plus point and negative point सभी प्रोसेसर में रहते हैं। आपको अपने डिमांड के हिसाब से लेना कि आपको नीड क्या है एंड आपका बजट कैसा है। वैसे अगर आप इन दोनों प्रोसेसर में से कोई प्रोसेसर ले रहे हैं या फिर अपग्रेड कर रहे हैं तो बताइएगा जरूर। ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कीजिएगा। Thanks for watching.